बहुत बहुत स्वागत करते हैं आप सभी का न्यूज़ टुडे यूट्यूब चैनल पे। और NSP को लेकर के जो है काफ़ी ज़्यादा सवाल जो है पूछे जा रहे हैं अभी मुझसे व्हाट्सएप पे। करंट ईयर के स्टूडेंट हो या प्रीवियस ईयर के स्टूडेंट हो या बहुत पुराने स्टूडेंट जो कि यूनिवर्सिटी में और स्कूल्स में जो है पढ़ रहे हैं, नेशनल स्कॉलरशिप के बारे में जो है जानना चाह रहे हैं। तो नेशनल स्कॉलरशिप के बारे में जानने से पहले और फॉर्म भरने से पहले जो है आपको eligibility के बारे में पता होना चाहिए। कौन से कौन से स्टूडेंट जो है स्कॉलरशिप के लिए apply कर सकते हैं और स्कॉलरशिप का पैसा आपको कहाँ मिलेगा और कितना मिलेगा, इसके बारे में जो है हम बताने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले जो है हम जान लेते हैं कि अगर आपके पापा जो है किसी भी गवर्नमेंट जॉब में, यानी कि आपके पिताजी किसी भी गवर्नमेंट जॉब में है या आपकी माताजी भी अगर किसी भी गवर्नमेंट जॉब में है, तो फिर आप जो है एलिजिबल नहीं है इस स्कॉलरशिप के लिए। और जिनके भी पिता और माता का जो है ढाई लाख से कम आय है पर मंथ का, तो वो जो है फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन उनके पास गवर्नमेंट जॉब नहीं होना चाहिए। आपको मैं एक और चीज़ बता देना चाहता हूँ, आप अपने माता पिता का जो भी इनकम होगा, मतलब आपकी जो फैमिली अर्निंग जो होगी, जितना ही कम आप रखेंगे उतना ज़्यादा स्कॉलरशिप मिलने के आपके चांसेस हैं। इसके बाद डिपेंड करता है कि आपके मार्क्स कितने आए हैं। अगर आप ट्वेल्थ के बाद जो है भर रहे हैं इस फॉर्म को, यानी कि आप जो है ग्रेजुएशन में आने के बाद जो है इसको फॉर्म को भर रहे हैं, आपका पहला साल है, आप फॉर्म भर दिए और अपना जो है जो भी फ़ी पेमेंट किए हैं उसका रिसीट वगैरह वेरीफाई करने के लिए स्कॉलरशिप लेने के लिए आप apply कर चुके हैं। फिर अगर आपके मार्क्स कम हैं तो आपको जो है ये स्कॉलरशिप काफ़ी देर से मिल सकती है। जिनके मार्क्स ज़्यादा होते हैं, यानी कि अगर ट्वेल्थ के क्लास में जो है उनके अगर मार्क्स ज़्यादा हैं, जिन भी स्टूडेंट के मार्क्स ज़्यादा हैं, उनको स्कॉलरशिप पहले मिलेगा। और साथ ही साथ उनके माता पिता जो सरकारी नौकरी में नहीं होने चाहिए, प्राइवेट सेक्टर में अगर हैं, अगर उनका फिक्स आय आ रहा है, यानी कि फिक्स सैलरी अगर आ रहा है, तो उसे आपको जो है यहाँ पे शो करना पड़ेगा। लेकिन अगर ढाई लाख से कम है तभी आप जो है इसके लिए एलिजिबल है। फिर चाहिए, अगर उससे ज़्यादा होंगे तो फिर आप एलिजिबल नहीं है। तो ये क्राइटेरिया जो आपको फुलफिल करना रहेगा। और स्टेट वाइज भी जो है यहाँ पे जो है NSP दिया जाता है, यानी कि नेशनल स्कॉलरशिप जो है दिया जाता है स्टेट के द्वारा भी। तो अब ये डिपेंड करता है कि आपकी स्टेट गवर्नमेंट क्या आपके स्टेट के लिए जो है ये स्कॉलरशिप दे रही है या नहीं दे रही है। हालांकि ये जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का प्लान है, तो इसमें जो है स्टेट गवर्नमेंट भी अपने प्लान्स जो है दिखाती है और स्कॉलरशिप का जो है यहाँ पे वादा करती है। जो भी स्टूडेंट जो पढ़ रहे होते हैं उनके स्टेट में, तो उनको जो है बताती है कि आप जो है अपना जो स्कॉलरशिप ले सकते हैं। इसके लिए क्या रहता है कि आपको पोर्टल पे जाकर के खुद का रजिस्ट्रेशन करना रहेगा। उसके बाद जो है आपको सर्टिफिकेशन की जो प्रक्रिया है वो आपको पूरी करनी रहेगी, यानी कि आपको जो डॉक्यूमेंट्स है वो अपलोड करने रहेंगे, वो भी मैं बताने वाला हूँ आगे। इससे पहले आप जान लीजिए कि अगर आप बीटेक भी कर रहे हैं या कोई डिप्लोमा कोर्स भी कर रहे हैं तो आप जो है यहाँ पे फॉर्म डाल सकते हैं, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और जो है आप स्कॉलरशिप का लाभ ले सकते हैं। अब यहाँ पे यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की भी बनाई गई है यहाँ पे पोर्टल, जिसमें कि आप जो है सेलेक्ट करके अपना जो है फॉर्म डाल सकते हैं, अपने कॉलेज का नाम ढूंढ करके सारी चीज़ें जो है डाल सकते हैं। हालांकि अगर आप बिहार यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, बिहार के स्टूडेंट हैं, तो कई सारे यूनिवर्सिटी का जो है नाम ही गलत गलत डला हुआ है या एड्रेस ही गलत डला हुआ है, जिसकी वजह से उन्हें स्कॉलरशिप का अमाउंट नहीं दिया जा सकता है। तो अगर आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के पोर्टल पे आपके कॉलेज का या यूनिवर्सिटी का नाम, एड्रेस कुछ भी गलत पाया जाता है तो फिर वहाँ के छात्रों को जो है वो स्कॉलरशिप नहीं मिल पाता है। तो ये भी एक बड़ी जो है समस्या रहती है। तो ये डिपेंड करता है कि आपकी यूनिवर्सिटी क्या NSP के तहत जो है रजिस्टर्ड है और उनका जो भी एड्रेस वगैरह वो सही सही है या नहीं है। अब आपको रजिस्टर्ड करने के लिए अपना जो है सबसे पहले तो जो भी आपका सर्टिफिकेशन है, मतलब जो भी आपका सर्टिफिकेट है वो तैयार आपको रखना पड़ेगा। जैसे कि अगर आप ट्वेल्थ पास कर गए हैं तब आप जो है भर रहे हैं इसका, यानी कि आप ग्रेजुएशन में है, बी कॉम, बी एस सी या बी ए में अगर आप हैं तो अगर फॉर्म डाल रहे हैं तो आपको जो ट्वेल्थ का अपना मार्कशीट लेकर के रखना पड़ेगा, आधार कार्ड अपना लेकर के रखना पड़ेगा, बैंक अकाउंट डिटेल्स आपको जो है अपने पास रखना होगा, स्कैंड कॉपी जो आपको रखना पड़ेगा। और आपको क्या करना रहेगा कि अपना जो है मार्कशीट जो आपका है उसको स्कैन करके उस पर सिग्नेचर करके जो है रखना रहेगा। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ की भी यहाँ पे बात कही गई, यानी कि डेट ऑफ बर्थ शो करने के लिए, यानी कि आपका डेट ऑफ बर्थ करेक्ट है, इसके लिए जो आपको टेंथ का जो आपका जो भी मार्कशीट होगा उस पर डेट ऑफ बर्थ लिखा रहता है, उसका भी जो स्कैन कॉपी आपको अपने पास रखना रहेगा अगर आप NSP के लिए जा रहे हैं, यानी कि NSP का फॉर्म अगर आप भर रहे हैं तो। कुछ स्टूडेंट का ये भी सवाल था कि हम जो है डिप्लोमा कर रहे हैं, हम जो है टेक्निकल कोर्स कर रहे हैं, क्या हमारे लिए भी कोई स्कीम है? तो जी हाँ, यहाँ पे सरकार की तरफ से जो आप लोगों के लिए भी स्कीम लाई गई है। अगर आप डिसेबिलिटी में आते हैं, यानी कि आपका कोई भी शरीर का अंग जो है ख़राब है, इसके लिए भी जो यहाँ पे स्कीम निकाली गई है। आप अगर ठीक हैं और आपके जो है परसेंटेज अच्छे हैं या मार्क्स आपके अच्छे हैं, आप कॉलेज टॉपर हैं, तो फिर आपको यहाँ पे जो है स्कॉलरशिप ज़्यादा मिलने के चांसेस रहते हैं। अगर आपके मार्क्स ट्वेल्थ में काफ़ी ज़्यादा अच्छे होंगे तो आपको स्कॉलरशिप ज़्यादा मिलेगा। तो इस बात का भी आप खासा ध्यान रखें कि आपके मार्क्स भी मैटर करते हैं। अगर आपके मार्क्स कम रहेंगे तो क्या रहेगा कि सालाना जो है आपको हो सकता है पाँच हज़ार भी मिले। अगर आपके मार्क्स बहुत ज़्यादा अच्छे रहते हैं तो हो सकता है मंथली आपको पच्चीस हज़ार रुपये मिले, या अगर उससे थोड़े कम रहे तो मान लीजिए एट्टी परसेंट है और एट्टी फाइव परसेंट है तो आपको हो सकता है मंथ के पाँच हज़ार मिले। तो कुछ ऐसा जो है इनका सीन रहता है स्कॉलरशिप देने का। उसके बाद जो आप फ़ी पेमेंट करते हैं, कॉलेज का जो फ़ी पेमेंट करते हैं, वो अगर पचास हज़ार से कम रहा, ठीक है, तो उसके लिए जो है बहुत सारी प्रक्रियाएँ जो है नहीं करनी पड़ती है। और अगर पचास हज़ार से ज़्यादा अगर आपका कॉलेज का फ़ी है एक साल का, तो फिर उसके लिए डॉक्यूमेंटेशन आपको करना पड़ता है। तो डॉक्यूमेंटेशन करने का वेरिफिकेशन होता है आपके कॉलेज की तरफ से। आपको ये जो है फॉर्म भरने के बाद जो है इसे वेरीफाई कराना पड़ता है अपने कॉलेज की तरफ से। कॉलेज उसे वेरीफाई करके यहाँ पे NSP पे जो है रिपोर्ट करती है, कहती है कि जो भी छात्र ने जो अप्लाई किया है इनका सारा डिटेल्स जो है वो सही सही है और हम जो है इसे वेरीफाई करते हैं, यानी कि करेक्ट पाया गया है। उसके बाद जो वेरीफाई करने का क्या होता है कि आपका जो भी अमाउंट बनता है वो आपके बैंक खाते में भेज दिया जाता है। यहाँ पे बताया गया है एजुकेशनल डॉक्यूमेंट जो स्टूडेंट भर रहे हैं उनका चाहिए, साथ ही आपका जो बैंक अकाउंट होगा वो आपको तैयार रखना होगा। Bank account number, IFSC code, branch का जो आईएफएससी कोड होता है वो आपके पास होना चाहिए। यहाँ पे ये भी लिखा है अगर आप आ, मतलब माइनर हैं, आपके पास बैंक अकाउंट नहीं है, टेंथ के स्टूडेंट हैं और आपके पास बैंक अकाउंट अगर नहीं है तो आप जो है अपने गार्जियन का भी बैंक अकाउंट डिटेल्स जो है दे सकते हैं, लेकिन केवल और केवल दो बच्चों के लिए ही दे सकते हैं। मैक्सिमम दो बच्चों के लिए ही जो है एक बैंक अकाउंट जो है एलिजिबल रहेगा। आधार नंबर स्टूडेंट का आपको जो है चाहिए रहेगा, मतलब आप जो भी हैं आपका आधार नंबर तो होगा ही। अगर नहीं है, if Aadhaar is not available then bonafide student certification from institution, जिस इंस्टीट्यूशन में आप पढ़ रहे हैं बोनाफाइड सर्टिफिकेशन जो है आपको भर करके अपने प्रिंसिपल से अटेस्टेड करा करके यहाँ पर जो है सबमिट करना रहेगा अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है। और अगर आपने आधार कार्ड के लिए अप्लाई किया है तो आपको जो इनरोलमेंट का जो आईडी है वो आपको देना रहेगा, स्कैन कॉपी देना रहेगा, बैंक का स्कैन कॉपी आपको जो है देना रहेगा। उसके बाद अगर आप S T S C act के तहत आते हैं तो आपके लिए भी कुछ अलग अलग स्कीम्स दिए गए हैं, इसे जो है आप चेक कर सकते हैं इसके वेबसाइट से जाकर के, ऑफिशियल वेबसाइट से। एस टी एस सी का भी कुछ अलग स्कीम दिया गया है, ओ बी सी का भी कुछ अलग स्कीम दिया गया है। बी सी कैटेगरी वन और टू वालों के लिए हम एक और बात कहना चाहते हैं यहाँ पर कि अगर आप जो है फॉर्म भर रहे हैं तो आपका जो भी डॉक्यूमेंटेशन, मतलब आपका जो सर्टिफिकेशन बना है बी सी वन या बी सी टू कैटेगरी का, वो एक्सपायर भी कर जाता है। तो आप एक्सपायर्ड वाला ना दें, आप करेंट वाला बना करके दें, क्योंकि बहुत लोगों का रहता है कि छः महीने पे एक्सपायर हो जाता है या एक साल पे एक्सपायर हो जाता है। एक्सपायर्ड वाला ना लगाएँ यहाँ पे, आप जो है करेंट वाला लगाएं, जो कि आपका करेंट में बना हो वही आप जो है यहाँ पे लगाएंगे। और यहाँ पे स्कीम बताया है कि प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप और पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप। तो प्री मैट्रिक में आता है आपको वन टू टेन क्लास के स्टूडेंट, तो ये जो है प्री मैट्रिक के लिए अपना जो अप्लाई करेंगे। और पोस्ट मैट्रिक वो आ जाते हैं इलेवन से लेकर के बी कॉम या पी जी तक के स्टूडेंट जो है आ जाते हैं। यानी कि अगर आप बी कॉम कर रहे हैं, बी एस सी कर रहे हैं या बी ए कर रहे हैं, वो भी स्टूडेंट जो है ये पोस्ट मैट्रिक में आते हैं। और इलेवन ट्वेल्व वाले भी पोस्ट मैट्रिक में आते हैं। अगर आप टेक्निकल डिग्री का भी कोई कोर्स कर रहे हैं, यानी कि टेंथ के बाद जो आप डिप्लोमा कर रहे हैं, तो आप भी इसी के अंतर्गत आते हैं। तो आपको इसी के अंतर्गत अपना जो है फॉर्म भरना रहेगा। और बोनाफाइड सर्टिफिकेट जो है आपको एक चाहिए होगा अपने जो इंस्टीट्यूशन है, आपका एफिलिएटेड इंस्टीट्यूशन है उसके तरफ से। तो अगर आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट का जो है फॉर्म चाहिए तो आपको क्या करना होगा, गूगल पे सर्च करना होगा बोनाफाइड सर्टिफिकेट फॉर्म, और उसे जो है भर करके अपने कॉलेज के प्रिंसिपल से या इंस्टीट्यूशन के जो भी आपके हेड होंगे उनसे सिग्नेचर करा करके जो है आपको यहाँ पे सबमिट करना रहेगा। तो ये सारी डिटेल्स आप देख लीजिए, जो भी यहाँ पे बताया गया है वो सारी चीज़ें जो है आपको सही सही भरनी रहेगी इस पोर्टल पे जा कर के, और तभी जो है आप NSP के लिए जो है एलिजिबल होंगे। और एक बात जो कि आखिरी और सबसे ज़रूरी बात है कि आप करंट ईयर के स्टूडेंट होने चाहिए, यानी कि 20 से 21 सेशन के स्टूडेंट होने चाहिए। अगर आप पुराने स्टूडेंट हैं, अगर आप ये सोच रहे हैं कि हम जो है 2018 में एडमिशन लिए थे और हमारा 2018 के बाद जो है हम चाहें तो 2020 में और 21 के लिए जो है अप्लाई कर दें, तो नहीं, आप नहीं कर सकते हैं।
आपको क्या करना होगा, जब भी आप अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करते हैं, कंप्लीट करने के बाद आप पीजी में एडमिशन लेते हैं, तब आप एलिजिबल होंगे इस NSP के लिए, यानी कि national scholarship के लिए जो है आप एलिजिबल तभी हो सकते हैं जब आपका नया सेशन स्टार्ट हो रहा हो और नया क्लास स्टार्ट हो रहा। ये नहीं कि आप पार्ट वन से पार्ट टू में आए हैं तो आप अप्लाई कर देंगे, ऐसा नहीं हो सकता है। अगर आप ट्वेल्थ पास करके ग्रेजुएशन में आए हैं तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। ग्रेजुएशन पास करके पीजी में जा रहे हैं तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। पीजी में आपने एडमिशन ले लिया, आपका एडमिशन हो गया, तभी आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। बीच में आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर आपके पुराने सेशन है और जो है आपका यूनिवर्सिटी का सेशन लेट चल रहा है, आप सोच रहे हैं कि हम जो है इसी बीच जो है अप्लाई कर लें, तो आप नहीं कर सकते हैं। इन बातों का आप खासा ध्यान रखेंगे। और ये जो बात है ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात है जिसे आपको जानना और समझना ज़रूरी है। तो ये बात आप शायद समझ गए होंगे कि अगर आप बीच के सेशन में हैं तो आप जो है अप्लाई नहीं कर सकते हैं। आप फ्रेश सेशन में जब भी आएंगे तभी आप NSP के लिए एलिजिबल होंगे। तो ये बड़ी बात मैंने आपको बता दी है, जो कि आपको बहुत सारी वीडियो में नहीं पता चल पाता है या बहुत लोग जो है नहीं बता पाते हैं क्योंकि जानकारी नहीं होता है। तो अगर आप जब नए सेशन में जा रहे होंगे तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। मान लीजिए आपका 20 से 21 सेशन होगा या 20 से 23 सेशन होगा तो आप अप्लाई कर सकते हैं, आपका फ्रेश अगर एडमिशन है तो। फिलहाल अभी 20 से 21 वालों के लिए निकला है। अगर आप जो है अभी तक के अप्लाई नहीं किए हैं तो आप अप्लाई कर दीजिए, और जो पुराने सेशन वाले हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो ये मेन बात रहा आप सभी के लिए। तो होप सो आपको ये समझ में आ गया। अगर समझ में आ गया है तो नीचे कमेंट करेंगे। अगर कुछ आपका सवाल भी है तो आप सवाल पूछ सकते हैं। तो ये फ्रेश सेशन वालों के लिए है और 20 से 21 वालों के लिए इसका डेट जो है दिया जाता है कि इतने से इतने समय तक आप जो है फॉर्म भर के अपने कॉलेज में जो डॉक्यूमेंटेशन का पूरा प्रक्रिया कंप्लीट करके जो है आप सारी चीज़ें कर सकते हैं। और आप यहाँ पे जा कर के अपना जो है स्कूल कॉलेज जो भी आपका है इसे भी सर्च कर सकते हैं कि आपका जो स्कूल और कॉलेज जो है यहाँ पे रजिस्टर्ड है या नहीं है। तो बस ये इन्फॉर्मेशन बतानी थी इस वीडियो में। अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं आप सभी से हम अगली वीडियो में। धन्यवाद।